Hi friends, hello and welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो Divine masculine energy की थोड़ी बातें कर ली जाएँ। इस फुल मून के बाद से Divine masculine की एनर्जी क्या है, Divine masculine कलेक्टिव में क्या चल रहा है और Divine masculine क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है या क्या होने वाला है। तो बेसिकली ये जो रीडिंग है ये बेस्ड है Divine masculine के ऊपर। Divine masculine energy right now बहुत ज़्यादा अगर कहें तो हम डिस्टर्ब है, ठीक है, उदास है, परेशान है एंड कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में बहुत सारी जगह पर फेलियर को महसूस कर रहे हैं, फेलियर को एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर मैं आपको बोलूँगी कि आप, आप उनकी अवेकनिंग क्लेम करिएगा, ठीक है। आपको रीडिंग के चलते चलते जो कुछ भी क्लेम करना है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से क्लेम करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी मैं जो बताने जा रही हूँ वो तो एनर्जी बता रही हूँ, लेकिन वहाँ पर आप जो कुछ भी, चाहे उनकी हीलिंग, चाहे अवेकनिंग, चाहे आपका यूनियन, कुछ भी जो कुछ भी आप आ, करना चाहते हैं क्लेम, वो आप कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। साथ ही एक बात दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है, अगर आपसे रेजोनेट होता है या आप क्लेम करना चाहते हैं एनर्जी को तो। तो यहाँ Divine masculine एनर्जी की जो मैं बात करने जा रही थी आपके साथ कि काफ़ी ज़्यादा परेशान, उदास और कहीं ना कहीं एक ऐसी फीलिंग जहाँ पर फेलियर जैसा फीलिंग उनको फील हो रहा है। देखिए Divine masculine का जो सीन होता है ना, वो ये होता है कि अपने पैरों पे खुद ही कुल्हाड़ी मारने वाला, क्योंकि यहाँ से रन करने के लिए, कनेक्शन से रन करने के लिए या डिवाइन से रन करने के लिए इन लोग ने SEPARATION को चूज़ किया था, ठीक है ना। तो SEPARATION को चूज़ किसने किया? आपने खुद किया एंड नाउ आप रिग्रेट कर रहे हैं। तो शुरुआत भी आप ही ने की थी और अंत भी आप आप ही कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो आपको या कनेक्शन को या इस Divine कनेक्शन को कह लिया जाए फॉर ग्रांटेड लिया गया था, ठीक है ना। और इस कनेक्शन को फॉर ग्रांटेड लेने की वजह से अब Divine masculine एनर्जी काफ़ी परेशान है, बिकॉज आपको कोई ऑथेंटिक रिश्ते ना थ्री डी लाइफ में मिलने वाले नहीं होते, ठीक है। आप क्या करते हैं कि बाहर, Divine masculine क्या करते हैं कि बाहर जाते हैं चूज़ करने, बाहर जाते हैं ढूंढने, अपने अंदर में खोजना, अपने अंदर की सर्च क्या होती है, अपने अंदर की यात्रा क्या होती है, ये Divine masculines को कभी समझ ही नहीं आता है। और इसी वजह से दैट्स वाई जब कभी आप अपने सॉल्यूशन ढूंढने के लिए बाहर जाएंगे, थ्री डी में जाएंगे, थ्री डी में और, और ज़्यादा इन्वॉल्व होंगे, ये गलती हमेशा Divine masculine करते हैं। जितना आप अपने प्रॉब्लम्स के लिए, अपने सॉल्यूशंस के लिए आप थ्री डी वर्ल्ड में, आउटर वर्ल्ड में कनेक्ट होंगे, होने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपका कोर Divine है, तो आप कनेक्ट हो ही नहीं पाएँगे और आप वहाँ कनेक्ट नहीं हो पाएँगे। यहाँ से कनेक्ट आपने खुद ही छोड़ दिया, यहाँ से ये सिरा आपने खुद ही छोड़ दिया, वो सिरा आपको पकड़ में ही नहीं आ रहा है, ठीक है। That's why बाहर जाके परेशान है। अंदर की सर्च, अंदर की जर्नी पर जाने की इनकी डिमांड है, लेकिन अंदर की जर्नी को ये तैयार ही नहीं है। अपनी इनर जर्नी, अपनी इनर पीस को ढूँढने के लिए, अपने सवालों के जवाब अपने अंदर खोजने के लिए, थोड़ा मेडिटेट करने के लिए Divine masculine तैयार नहीं है, है ना। परेशानियों की वजह से ब्लेम शिफ्टिंग करना, ठीक है। अब वो चाहे थर्ड पार्टीज़ पे ही करें, मैं ये नहीं कह रही हूँ ब्लेम शिफ्टिंग का मतलब कि आप पर ब्लेम डाल रहे हैं, लेकिन अगर थर्ड पार्टीज़ पर भी आप ब्लेम डाल रहे हैं या किसी पर भी आप ब्लेम डाल रहे हैं तो चॉइसेस वर ऑल योर्स ना, आपकी चॉइसेस थी। तो जब चॉइसेस आपकी थी, आपने रॉन्ग को चूज़ किया, तो फिर आप रिज़ल्ट क्या उम्मीद कर रहे थे? रॉन्ग ही आना था। एंड जब रॉन्ग रिज़ल्ट आ रहा है तो आप उसको ब्लेम कर रहे हैं, ठीक है। तो ब्लेम हील करने की बजाय अगर आप ब्लेमिंग में जाओगे, आप फिर से फंस जाओगे, फंसते ही चले जाओगे। इसीलिए इनके लूप टूटना, इनके लूप ख़त्म होना इतने मुश्किल होते हैं, इनके साइकिल एंड होना, है ना। और नेक्स्ट थिंग जो इनको परेशान कर रही है वो है Divine फेमिनाइन का साइलेंस। Divine फेमिनाइन का साइलेंस Divine masculine को, कलेक्टिव को परेशान कर रहा है। उनकी फिजिकल रियलिटी में जो कोई भी केओस है, चाहे वो थर्ड पार्टीज़ की वजह से, इनकी अपनी चॉइसेस की वजह से, लाइफ चॉइसेस की वजह से, लेकिन जो कुछ भी केओस है ना इनकी फिजिकल रियलिटी में, जो इनको परेशान कर रहा है। एंड राइट now तो आपको भी पता है कि इतने सारे रीडिंग्स में आया है पहले कि थर्ड पार्टीज़ तो बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। तो डीएम एनर्जेटिकली Divine फेमिनाइन को सॉरी है, ठीक है, उनको रिग्रेट है अपने बिहेवियर्स, अपने टॉक्सिक पैटर्न्स के लिए। तो बिलीव करिए आप और अपने Divine masculine की अवेकनिंग को क्लेम करिए, ठीक है। क्योंकि Divine masculine जब रिग्रेट में है तो यानी कि कहीं ना कहीं इनकी ईगो डिमोलिश होने पर है, ख़त्म होने पर है, इनकी ईगो जाने पर है। और जब इनकी ईगो जाएगी तभी इनकी अवेकनिंग रियल मायनों में स्टार्ट हो पाएगी। बहुत सारे लोग अवेकनिंग के प्रोसेस में स्टेप इन कर चुके हैं, लेकिन फिर भी अभी उनकी ईगो साइड से वर्क कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि Divine masculine किसी भी तरह के अगर रिग्रेट में, रियलाइजेशन में आ रहे हैं, तो इस मीन्स कि उनकी रियल सेंस में अवेकनिंग स्टार्ट हो रही है, ठीक है। दूसरी तरफ अगर इस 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 अवेकनिंग को क्लेम करिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर शिव शक्ति लिखिए, इलेवन इलेवन लिखिए, या फिर अपने डीएम की अवेकनिंग क्लेम करिए, अपनी अवेकनिंग क्लेम करिए।
जो कुछ भी आप क्लेम करना चाहते हैं वो क्लेम करिए, ठीक है। अपनी असेंशन को क्लेम करिए, अपने डिवाइन कनेक्शन को क्लेम करिए, अपने डिवाइन रियूनियन को क्लेम करिए, बट करिए ज़रूर। कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर से लिख के जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपकी एनर्जी की, अभी के टाइम पर आपकी एनर्जी पास्ट के कुछ जो शिफ्ट्स हुए हैं, इसके बाद आपकी जो एनर्जी है डिवाइन फेमिनाइन साइड की जो एनर्जी है, इसमें टोटली शिफ्ट आया है। और आपकी बात की जाए अगर डिवाइन फेमिनाइन की, तो आप क्रिएटर की एनर्जी में हैं। राइट now आपकी स्थिति ऐसी है कि आप बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी रिलीज़ कर चुके हो अपनी लाइफ से, बहुत सारे टॉक्सिसिटी, टॉक्सिक पैटर्न्स आप रिलीज़ कर चुके हो अपनी लाइफ से। और आप जो है ना क्रिएटर जैसी भूमिका में हो, जहाँ पर अब जो सोचोगे, ठीक है, जैसा चाहोगे, जैसा देखोगे, वैसी ही आपकी लाइफ बन जाएगी, वैसा ही होने लगेगा। तो क्यों ना आप अपने डिवाइन masculine की अवेकनिंग देखो, अपनी असेंशन देखो, अपने डिवाइन कनेक्शन को देखो, अच्छी अच्छी चीज़ों को देखो, ताकि आप अच्छी ही चीज़ें अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर सको। क्रिएटर की एनर्जी होती है ना, वो अपनी लाइफ खुद बनाती है, ठीक है। कर्मा भोगने वाले जो दौर थे ना, उनमें से आप निकल चुके हो एंड राइट now आप क्रिएटर की एनर्जी में हो। डिवाइन ने आपको वो पावर दे दी है कि अपनी लाइफ खुद बना रहे हो आप, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर आप कुछ भी क्लेम कर सकते हो और जो आप क्लेम करेंगे वो आपको मिल जाएगा, ठीक है, वो आपको मिल जाएगा। Because creator का कार्ड यही बोलता है कि आप खुद में ही उस स्थिति पर, उस स्थिति पर पहुंच चुके हैं जहां पर आप हर वक्त डिवाइन से अलाइंड हैं, यानी कि हर वक्त आपकी जुबान पे सरस्वती बैठी हैं, है ना। आप जो बोलेंगे सच होता चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अपनी इस क्रिएटर की एनर्जी को यूज़ करिए, अप, अच्छे यूज़ में यूज़ करिए, मिसयूज़ मत करिए, है ना। अपने लिए सेल्फ टॉक अच्छी रखिए, अपने डिवाइन कनेक्शन के लिए सेल्फ टॉक अच्छी रखिए और अपने आप को इन लूप से जैसे निकाल चुके हैं उसी प्रकार से अपने रीयूनियन में भी स्टेप इन कर सकते हैं आप, करिएगा। मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ हैं। I hope आप लोगों को एनर्जी रेजोनेट हुई है। नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से मुझे बता के जाइएगा, अपने अनुभव भी बताइएगा, सो that हम उनको आगे वीडियोस में डिस्कस कर सकें। आप अपने अनुभव बताइएगा, साथ ही साथ एनर्जी में जो कुछ भी आप क्लेम करना चाहते हैं वो ज़रूर से क्लेम करिएगा। Thank you so much दोस्तों, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.